Tejas Classes में आपका स्वागत है। उन्नीस सौ बानवे से लेकर 2020 तक बिहार में जितने भी एग्जाम हुए हैं उसमें टोटल 12000 प्रश्न बनते हैं, जिसका यह पार्ट 18 है। इससे पहले हम लोग 17 पार्ट डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें 1600 तक क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके थे। आज 1601 से 1700 तक हम लोग डिस्कस करेंगे। यह सीरीज रोज रात आपको 8 बजे मिलता है। इसको हम लोग वन लाइनर के तर्ज पे एज ए क्विक रिवीजन की तरह देखेंगे। देखो, यह सीरीज आपको 12 से 13 मिनट के अंदर खत्म हो जाता है। आप इसको कैसे भी हंसते खेलते कर सकते हो। इस सीरीज को लगाने के बाद आप यह सीखेंगे कि आपको क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है, ठीक है। आप देखो, आज तक आपको टीचर मिसलीड करते रहा है, मिसगाइड करते रहा है, इसलिए मैंने प्रीवियस ईयर लेके आना शुरू किया ताकि आप समझो कि हार्ड क्वेश्चन हार्ड क्वेश्चन जो आप लोग करते हो, हार्ड क्वेश्चन कितने आते हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। हार्ड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पाँच से सात आते हैं। तो आपको अब देखना है इस सीरीज को करने के बाद कि हाँ क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है। यदि आप BPSC, बिहार दरोगा मेंस, Enforcement दरोगा, Bihar SSC inter level mains, Amin, ASI steno, Bihar SSC third CGL, Bihar police state या ctet, इन सब एग्जाम का आप एग्जाम देने जा रहे हो या आप प्रिपरेशन करने जा रहे हो तो यह वीडियो आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है। एक खुशखबरी है आप सबको, चलिए मुबारक है आप सबको। आज अपनी फैमिली एक हज़ार की हो गई है, ठीक है, वन के की हो गई है। मेरे नहीं कहने के बाद भी आप लोगों ने लगातार शेयर की, शेयर किया है, ठीक है, जिसका यह रिजल्ट है, यह क्रेडिट आप लोगों को जाता है। आप लोगों ने बहुत जोर शोर से मेहनत किया है। ये अपना क्लास का शेड्यूल है, ठीक है। करंट अफेयर्स का वीडियो आज नहीं आ पाया है क्योंकि कल मेरे भैया का इंगेजमेंट है, ठीक है, तो उसमें मैं थोड़ा सा लगा पड़ा हूँ। लेकिन मैं मॉक टेस्ट और शाम का जो वन लाइनर है मैं इसको आज भी नहीं ब्रेक किया और कल भी नहीं करूँगा, ये कल भी आपको मिलेंगे, ठीक है, टाइम पे। बाद बाकी थोड़ी सी एक दो दिन उथल पुथल है, ये सारी चीज़ ठीक हो जाएंगे एक दो दिन में। चलो, आज का पहला प्रश्न है, महावीर जैन कहाँ पैदा हुए थे? तो महावीर जैन आपको बिहार में पैदा हुए थे। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध ने कहाँ निर्वाण प्राप्त किया था? तो यह कुशीनगर में प्राप्त किया था। देखो, ये बिहार में कभी कभी आप एग्जैक्ट जगह देखते हो, कभी कभी क्या होता है स्टेट वाइज पूछ देता है, इसलिए मैं इन सब प्रश्नों को डाल रहा हूं। अगला प्रश्न है, ब्रह्मसूत्र भाष्य को किसने लिखा था? तो आदि शंकराचार्य के द्वारा लिखा गया था। अगला प्रश्न है, नालंदा बौद्ध विश्वविद्यालय को किसने ध्वस्त किया था? तो बख्तियार खिलजी ने किया था। अगला प्रश्न है, अयोध्या में बाबरी मस्जिद को किसने बनवाया था? तो मीर बाकी ने बनवाया था। अगला प्रश्न है, मुगल साम्राज्य का अंतिम राजा कौन था? तो बहादुर शाह जाफर। अगला प्रश्न है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो बंगाल का विभाजन 1905 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, दिल्ली स्थानांतरण के पूर्व ब्रिटिश भारत की राजधानी किस शहर में थी? तो यह कोलकाता शहर में थी। अगला प्रश्न है, वंदे मातरम किसने लिखा? तो वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। अगला प्रश्न है, किस पुस्तक में वंदे मातरम लिखा गया? तो आनंद मठ में। चलो यहाँ पे एक क्वेश्चन और आता है, वंदे मातरम का जो प्रथम संपादक कौन था? तो अरविंदो घोष का नाम आता है। देखो दोनों में आप लोग अंतर समझा करो, संपादक कोई भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन लिखा किसने है ये अलग हो सकता है, ठीक है। चलो अगला प्रश्न है, बाबरी मस्जिद को कब ध्वस्त किया गया था? तो 6 दिसंबर उन्नीस ईस्वी को ध्वस्त किया गया था। अगला प्रश्न है, पूना पैक्ट कब हस्ताक्षर हुए थे? तो पूना पैक्ट 1932 ईस्वी में हस्ताक्षर हुए थे। अगला प्रश्न है, जालियांवाला बाग नरसंहार कब हुआ था? तो 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो सी राजगोपालचारी थे। अगला प्रश्न है, लोकसभा में कितने सदस्य होते हैं? तो 545। आपको कॉमेंट करके बताना है कि मैक्सिमम कितने हो सकते हैं। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के चेयरमैन कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति होते हैं। अगला प्रश्न है, धारा 356 का संबंध किससे है? तो राष्ट्रपति शासन से है। अगला प्रश्न है, धारा 370 किसे विशेष दर्जा प्रदान करता है? तो 370 करता था तो ये जम्मू कश्मीर को करता था, अब दो यूनियन टेरिटरी बन गया है। अगला प्रश्न है, किस संविधान संशोधन द्वारा भारत में पंचायती राज की स्थापना की गई थी? तो ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे। अगला प्रश्न है, रेडियोधर्मिता का आविष्कार किसने किया था? तो हेनरी बेकरेल ने किया था। अगला प्रश्न है, फिटकिरी गंदे पानी को किस प्रक्रिया द्वारा शुद्ध करती है? तो स्कंदन द्वारा। अगला प्रश्न है, प्रोटीन क्या होते हैं? तो प्रोटीन प्रतिरक्षी होते हैं। अगला प्रश्न है, नायलॉन क्या है? तो नायलॉन पॉलीएमाइड है। अगला प्रश्न है, कोशिकाओं में ऊर्जा किस रूप में संचित रहती है? तो एटीपी के फॉर्म में संचित रहती है। अगला प्रश्न है, कौन केवल एक तत्व से निर्मित है? तो हीरा सिर्फ एक तत्व से निर्मित होता है। अगला प्रश्न है, कौन सी गैस वायु का प्रमुख घटक है? तो नाइट्रोजन वायु का प्रमुख घटक है। अगला प्रश्न है, लोहे को इस्पात में बदलने के लिए कौन सी धातु मिलाई जाती है? तो निकेल मिलाई जाती है। अगला प्रश्न है, बिजली के बल्ब का तंतु किसका बना होता है? तो टंगस्टन का बना होता है। अगला प्रश्न है, संविधान के किस धारा के तहत छुआछूत को समाप्त किया गया था? तो ये अनटचेबिलिटी को जो आर्टिकल सत्रह था उसके तहत किया गया था। अगला प्रश्न है, संविधान सभा का चेयरमैन कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अगला प्रश्न है, संविधान के प्रारूप समिति के चेयरमैन कौन थे? तो प्रारूप समिति को जो चेयरमैन थे वो भीमराव अंबेडकर जी थे। अगला प्रश्न है, भारतीय सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो ये राष्ट्रपति महोदय होते हैं। अगला प्रश्न है, राज्यों के किस समूह को सात बहनें कहा जाता है या सेवन सिस्टर? तो पूर्वोत्तर राज्यों को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, झूमिंग खेती किससे संबंधित है? झूमिंग खेती जनजाति कृषि से संबंधित है या पहाड़ी से भी बोला जाता है। अगला प्रश्न है, बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था और कितने बैंकों का हुआ था ये आपको कमेंट करना है। अगला प्रश्न है, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? तो श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। अगला प्रश्न है, टिहरी बांध कहाँ है? तो टिहरी बांध उत्तराखंड में अभी है। ठीक है, जब एक क्वेश्चन था तब उस समय उत्तर प्रदेश था, क्योंकि उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश तब एक ही था। ठीक है, अगला प्रश्न है, विज्ञान के लिए नोबेल पुरस्कार पाने वाला प्रथम भारतीय कौन थे? तो डॉक्टर सी वी रमन। अगला प्रश्न है, भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया? तो ये जेम्स वाट ने किया था। अगला प्रश्न है, लुई ब्रेल ने ब्रेल लिपि का आविष्कार किसके लिए किया था? तो अंधों के लिए किया था, अभी दिव्यांगजन उनको बोलते हैं। अगला प्रश्न है, चांद पर उतरने वाला प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन है? तो नील आर्मस्ट्रांग। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाला प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन था? तो राकेश शर्मा थे। अगला प्रश्न है, भारत में मिसाइल पुरुष किसे कहा जाता है? तो एपीजे अब्दुल कलाम को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में हरित क्रांति के जनक किसे कहते हैं? तो एम एस स्वामीनाथन को कहते हैं। अगला प्रश्न है, मधुबनी कला किससे संबंधित है? तो ये बिहार राज्य से संबंधित है।
अगला प्रश्न है, बाउल कहाँ का संगीत है? तो बाउल बंगाल का संगीत है। अगला प्रश्न है, कथकली कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? तो ये केरल का शास्त्रीय नृत्य है। अगला प्रश्न है, किस नृत्य में मुखौटे का इस्तेमाल किया जाता है? तो कथकली में किया जाता है। अगला प्रश्न है, भिखारी ठाकुर क्या थे? तो लोक कवि गायक थे। अगला प्रश्न है, कालका बिंदादीन क्या थे? तो ये कथक नर्तक थे। अगला प्रश्न है, सदीर किसका पुराना नाम है? तो भारतनाट्यम का ही पुराना नाम है। अगला प्रश्न है, मनमोहन बीना का आविष्कार किसने किया है? तो ये मनमोहन ने किया है। अगला प्रश्न है, नील आंदोलन कहाँ चलाया गया था? तो नील आंदोलन आपको बंगाल में चलाया गया था। अगला प्रश्न है, बिहार में बौद्ध बनने वाला प्रथम राजा कौन था? तो ये बिंबिसार थे। अगला प्रश्न है, बिहार की सीमा कौन से, कौन सा देश, बिहार की सीमा पर कौन सा देश बसा है? तो ये नेपाल देश बसा है। अगला प्रश्न है, बलचनवा को किसने लिखा था? तो बलचनवा को नागार्जुन ने लिखा है। अगला प्रश्न है, संपूर्ण क्रांति की विचारधारा किसने प्रस्तुत किया? तो जयप्रकाश नारायण ने किया था। अगला प्रश्न है, ग्यारह अप्रैल 1919 को भारत ने किस प्रक्षेपास्त्र का सफल परीक्षण किया? तो अग्नि टू का। अगला प्रश्न है, आदि मानव ने सर्वप्रथम क्या सीखा? तो आग जलाना सीखा था। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? तो ये पशुपति की पूजा करते थे। अगला प्रश्न है, मानव द्वारा सर्वप्रथम उपजाए गए अनाज क्या थे? तो गेहूं एवं जौ थे। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक हल्की गैस कौन सी है? तो ये हाइड्रोजन है। अगला प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार संस्थापक अल्फ्रेड नोबेल कहाँ पैदा हुए थे? तो ये स्वीडन में पैदा हुए थे। अगला प्रश्न है, समाचार रोजगार समाचार कहाँ से प्रकाशित होता है? तो यह नई दिल्ली से प्रकाशित होता है। अगला प्रश्न है, खालसा पंथ की तीन सौवीं वर्षगांठ कब मनाई गई थी? तो ये उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में मनाई गई थी। अगला प्रश्न है, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह के किनके पुत्र थे? तो ये गुरु तेग बहादुर के पुत्र थे। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी। अगला प्रश्न है, कावेरी नदी कहाँ से प्रवाहित होती है? तो बंगाल की खाड़ी से प्रवाहित होती है। अगला प्रश्न है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो यह पाँच जून को मनाया जाता है। और इस बार के पर्यावरण दिवस का थीम क्या था, आप लोग जरूर कमेंट करना। अगला प्रश्न है, नर्मदा बचाओ आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो मेधा पाटेकर द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, म्यांमार किस देश का नया नाम है? तो म्यांमार बर्मा देश का नया नाम है। अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ है? तो ये कैनबरा में है। अगला प्रश्न है, भारी मशीन निर्माण प्लांट कहाँ अवस्थित है? तो ये रांची में अवस्थित है। अगला प्रश्न है, लाइफ डिवाइन किनके द्वारा लिखी गई? तो ये श्री अरविंद घोष के द्वारा लिखी गई थी। अगला प्रश्न है, भारत में सार्वजनिक वयस्क मताधिकार आधार पर पहला आम चुनाव कब हुआ? तो ये उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, जमशेदपुर किस नदी के तट पर अवस्थित है? तो स्वर्ण रेखा नदी के तट पर अवस्थित है। अगला प्रश्न है, फुटबॉल गोल की चौड़ाई कितनी होती है? तो आठ गज की होती है। अगला प्रश्न है, गल्फ स्ट्रीम क्या है? तो यह एक महासागरीय धारा है। अगला प्रश्न है, भारत का प्रमाणिक समय किस स्थान का स्थानीय समय है? तो इलाहाबाद के समीप जो नैनी है वहां पे है। अगला प्रश्न है, विभिन्न राजनीतिक दलों की स्वीकृति राष्ट्रीय पार्टी अथवा प्रादेशिक पार्टी के रूप में कौन प्रदान करता है? तो यह चुनाव आयोग का काम है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ कब स्थापित किया गया था? तो सन 1945 ईस्वी में किया गया था, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में। अगला प्रश्न है, कौन सा वर्म यानी कृमि सबसे लंबा है? तो जो टेप वर्म होता है ये सबसे लंबा कृमि है। अगला प्रश्न है, आंख के किस भाग पर रेटिना का प्रतिबिंब बनता है? तो ये आँख के किस भाग पर प्रतिबिंब बनता है? तो रेटिना पे बनता है। अगला प्रश्न है, सूरज के प्रकाश का कितना प्रतिशत पौधे प्रयोग करते हैं? तो आठ से दस प्रतिशत ही उसका करते हैं। ये निगेटिव नहीं है, एक क्वेश्चन आंसर के साथ ऐसा डैश दिया गया रहता है। अगला प्रश्न है, स्पेक्ट्रम के सात रंगों में सबसे अधिक वेवलेंथ किसकी होती है? तो लाल रंग की होती है। अगला प्रश्न है, न्यूक्लियर फिजन में फिजन से कौन सी किरणें नहीं निकलती है? तो इंफ्रारेड किरणें नहीं निकलती है। अगला प्रश्न है, शीतल पेय बनाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड। शीतल पेय बोले तो आपको जो सोडा वाटर होता है उसको बोलते हैं। अगला प्रश्न है, प्राणियों के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? तो ऑक्सीजन गैस आवश्यक है। अगला प्रश्न है, कौन सी ग्रंथियां हार्मोन सिक्रीट करती है? तो एंडोक्राइन सिक्रीट करती है। अगला प्रश्न है, विटामिन डी सबसे अधिक कहाँ से मिलता है? तो यह सूरज से मिलता है। अगला प्रश्न है, कौन से प्राणियों में बाह्य कान पाया जाता है? तो स्तनधारियों में बाह्य कान पाया जाता है। अगला प्रश्न है, कौन सा तत्व पौधे के पौधे के विकास के लिए आवश्यक है? तो एन टू जो है पौधे के विकास के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, बल की एसआई इकाई क्या है? तो बल की एसआई इकाई न्यूटन है। अगला प्रश्न है, भारत में न्यूक्लियर रिएक्टर कहाँ अवस्थित है? तो कलपक्कम में अवस्थित है। देखो आप लोग बहुत बोलते हो कि हार्ड क्वेश्चन हार्ड क्वेश्चन। देखो मेरे दोस्त, मैं फिर से बोल रहा हूँ, हार्ड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पाँच से दस हो सकते हैं, जिसमें पाँच आपके जीके जीएस के हो जाएंगे और पांच आपके करंट अफेयर्स के हो जाएंगे। बाद बाकी सौ में से नब्बे प्रश्न या पचहत्तर में से समझो कि सत्तर प्रश्न आपके ईजी होते हैं और उसी में आपको कंफ्यूजन होता है। तो आप अपना कंफ्यूजन दूर करने के लिए इस सीरीज को जरूर लगाओ, ठीक है, और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाओ। ऐसे आप लोगों ने बहुत मेहनत किया है, बहुत मेहनत के बाद हमारी फैमिली आज के दिन में एक हज़ार की हो गई है और इतने कम दिन में ये सब आप लोगों की मेहनत का श्रेय है, ठीक है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, ठीक है। एक दो दिन तक थोड़ा सा शेड्यूल बिजी है, चूंकि मेरे घर में ही इंगेजमेंट है तो मैं थोड़ा सा ही बिजी, थोड़ा बिजी भी हूँ, पर उसके बाद भी मैं आप लोगों के लिए टाइम जरूर निकाल रहा हूँ। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।